हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है एनिमे की इस दुनिया में। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग एक काफी खूबसूरत सीनरी को दिखाने से होती है और वहीं पर नदी में से एक बोट गुजर रही थी जिसके अंदर लुओ होता है। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो यहाँ पर कैसे आ गया, यहाँ तक कि उसके कपड़े भी पुराने जमाने के जैसे होते हैं। लेकिन जब वो अपने सामने का नजारा देखता है तो वो सब कुछ भूल ही जाता है और उस नजारे के अंदर खो जाता है। वाह, कितना खूबसूरत नजारा है ये तो, रोजमर्रा की जिंदगी से दूर, वाह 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 वाह। वो तो एक गोल बोतल में से वाइन निकालकर पीने लगता है, लेकिन तभी अचानक से नदी में से बड़ा सा वाटर टोर्नेडो क्रिएट होता है जिसके अंदर लुओ अपनी बोट समेत खींचा चला जाता है और तभी लुओ चिल्लाते हुए उठता है, बचाओ बचाओ बचाओ। और हमें पता चलता है कि अभी तक हमने जो कुछ भी देखा है वो सिर्फ और सिर्फ लुओ का एक सपना था। अब वो होश में आने के बाद आसपास की जगह देख रहा होता है कि तभी रूम में रोंग अपने ग्रैंडपा के साथ इंटर होती है। उन्हें देखकर लुओ कहता है, पिछली रात यहाँ पर बहुत कुछ हुआ जिसके कारण शायद मैं बेहोश हो गया था। जिस पर ग्रैंडपा कहते हैं कि नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, दरअसल तुम शॉप में आते ही कमजोरी के कारण बेहोश हो गए थे। जिस पर लुओ कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, वो सपना नहीं हो सकता, मैंने यहाँ पर दो लोगों को मैजिक पावर के साथ लड़ते हुए देखा था और तभी एक पेन मेरी छाती के अंदर चली गई जिसके कारण मैं बेहोश हो गया। जिसे सुनकर ग्रैंडपा हंसने लगते हैं और कहते हैं, जरूर तुम्हें कोई भ्रम हुआ है बेटा। और फिर वे तुरंत बात बदलते हुए कहते हैं कि शायद तुम यहाँ पर किसी काम से आए थे। जिस पर लुओ कहता है कि हाँ, मैं वो यहाँ पर पाइनएप्पल टेक्सचर वाला इंक ब्रश लेने के लिए आया था। जिस पर ग्रैंडपा कहते हैं, अच्छा वो ब्रश, लेकिन बदकिस्मती से थोड़ी देर पहले ही जेंग नाम का आदमी उसे लेकर गया है। जिसे सुनकर लुओ अपने आप को कोसने लगता है कि यार वो इतनी क्रिटिकल मोमेंट पर बेहोश कैसे हो सकता है। अब इसका फायदा उठाकर वो घमंडी जेंग इंक ब्रश लेकर चला गया। खैर अब इतना सब कुछ होने के बाद लुओ कहता है, मेरी फूटी किस्मत, और वो वहां से जाने लगता है। लेकिन तभी ग्रैंडपा उसे रोककर कहते हैं, रुको बेटा, यहाँ पर जो कुछ भी हुआ वो हमारी गलती की वजह से हुआ है, इसीलिए मैं तुम्हें एक दूसरा इंक ब्रश देना चाहता हूँ जो कि तुम जिस ब्रश को ढूंढ रहे हो उससे भी कई गुना ज्यादा कीमती है। अब कुछ ना होने से तो यही सही है, और इसीलिए लुओ उस ब्रश को लेकर बाहर निकल जाता है। तो वहीं दूसरी तरफ हम एक रेड ड्रेस पहनी हुई लड़की को देखते हैं। वो चुपके से एक काफी बड़े घर के अंदर जाने की कोशिश करती है, लेकिन गार्ड उसे वहाँ पर रोक लेता है। मगर वो लड़की चालाकी से गेट के साथ अपनी सेल्फी लेकर वहाँ से निकल जाती है। अब ये कौन है, क्या कर रही है, ये तो हमें आने वाले एपिसोड में पता चल ही जाएगा। तो इधर हम लुओ को वॉशरूम में देखते हैं। उसे अभी भी यकीन नहीं हो रहा था कि उसने पिछले रात जो कुछ भी देखा था वो सिर्फ एक भ्रम था।
यहाँ तक कि वो अपना शर्ट ऊपर करके जहाँ पर उसे इंक ब्रश लगा था वो जगह भी देखता है, लेकिन उसकी बॉडी तो एकदम क्लीन थी। फिर उसे लगता है कि शायद कोई भ्रम ही हुआ होगा। खैर इसके बाद वो टीचर के घर की तरफ जाते हुए सोचता है कि यार पाइनएप्पल टेक्सचर वाला इंक ब्रश तो जेंग ने टीचर के लिए ले लिया है, अब मेरा वहाँ पर जाने का कोई फायदा नहीं है। लेकिन उसके तुरंत बाद वो सोचता है कि यार बंधु तुम ना सोचते बहुत हो यार, टीचर ने तो मुझे ये काम कुछ सीखने के लिए दिया था और जबकि मैं तो उनके ब्रश से भी कहीं ज्यादा कीमती ब्रश लेकर आया हूँ, तो वो जरूर इसे पाकर खुशी होंगे। और इसीलिए वो फटाक से टीचर की बिल्डिंग में पहुंच जाता है, जहां पर उसकी मुलाकात जेंग से होती है, जो कि टीचर को पाइनएप्पल टेक्सचर वाला इंक ब्रश देने के लिए आया था। टीचर उस इंक ब्रश को देखकर काफी ज्यादा खुश होते हैं और इस पर जेंग चापलूसी करते हुए कहता है, आपको वेट करवाने के लिए मुझे माफ कर दीजिए, मैं इंक ब्रश लाने में थोड़ा लेट हो गया। आगे वो लुओ को बैकअप मैन कहकर पुकारता है और कहता है कि तुमने इससे जरूर कुछ तो सीखा होगा, क्योंकि तुम वैसे भी कोई ब्रश लेकर तो नहीं आए हो। जिस पर लुओ कहता है, अबे चुप रह, हलकट चापलूस कहीं का। ये वो मन में कहता है, लेकिन उसके चेहरे को देखकर हमें पता चल जाती है। और इसके बाद वो एक इंक ब्रश निकालता है और वो बॉक्स टीचर को देता है। और फिर जब टीचर इंक ब्रश को खोलते हैं तो उनकी आंखें चमकने लगती हैं और फिर वो तुरंत उस ब्रश से कुछ लिखकर देखते हैं और इसमें उन्हें काफी ज्यादा मजा आ रहा था। उन्हें देखकर जेंग पूछता है कि सर क्या हुआ, आप इस इंक ब्रश को देखकर इतना खुश क्यों हो रहे हो? जिस पर टीचर उससे पूछते हैं कि तुम मुझे चार राइटिंग स्टाइल के बारे में बताओ, जिस पर जेंग शॉर्ट में चार नाम उन्हें बता देता है। जिस पर लुओ कहता है, अबे चापलूस हल्का, ढंग से तो बताना चाहिए ना, ऐसा वो मन में सोचता है। लेकिन हम उसके चेहरे को देखकर फिर लुओ उन चारों नेम्स के साथ उनकी शॉर्ट में डेफिनेशन भी बताता है, जिस पर टीचर कहते हैं कि बिल्कुल सही कहा तुमने लुओ, सच में इस इंक ब्रश को लाते वक्त तुमने काफी कुछ सीखा है। तो यहाँ पर अपनी कही हुई बातें सुनकर लुओ को खुद यकीन नहीं हो रहा था कि उसे ये सब कैसे आ गया, मुझे तो कुछ नहीं पता था। इसके बाद टीचर जेंग के पूछे गए सवाल का जवाब देते हैं कि ये ब्रश उन चार ब्रश में से ही एक है और साथ ही में वो एक एंशिएंट स्टोरी भी सुनाते हैं। और इस स्टोरी को सुनते सुनते लुओ उसी बूढ़े आदमी के रूम में पहुंच जाता है जिसे हमने एपिसोड के स्टार्टिंग में देखा था। वहां पर वो पूरा शोक होकर एक पोयम लिखता है और ये पोयम वही होती है जो प्रेजेंट में टीचर ने लिखी थी। अब ये सब देखकर तो लुओ का माथा चकराने लग जाता है, उसे यकीन ही नहीं हो रहा था कि उसे ये सब भ्रम क्यों आ रहे हैं। तो वहीं आगे टीचर लुओ से कहते हैं कि तुमने ये ब्रश लाकर काफी कुछ सीख लिया है और ये ब्रश वाकई में पाइनएप्पल टेक्सचर ब्रश से ज्यादा कीमती है, तुम तो वाकई में टैलेंटेड हो लुओ।
और ये सुनकर तो लुओ फूले नहीं समाता है, फूले नहीं समाता है। लेकिन यहाँ पर बेचारा जेंग काफी उदास हो जाता है क्योंकि इस बार लुओ ने बाजी मार ली थी। खैर इसके बाद शाम होने पर लुओ अपने दोस्त के साइबर कैफे में गेम खेलने के लिए जाता है, जहाँ पर उसका दोस्त किसी लड़की को लेकर परेशान था। अरे का हो गया बगुआ, छोड़कर चली गई का? अरे का लड़की के चक्कर में फंसे हो, बिजनेस विजनेस संभालो, I S Y S बनो यार तुम तो। तो वहीं जब लुओ गेम खेल रहा था तभी स्क्रीन पर एक पॉपअप आता है और जब लुओ उस पर क्लिक करता है तो वहां पर एंशिएंट टेक्स्ट में लिखा हुआ आता है कि अपने टैलेंट को वेस्ट मत करो, जिसे देखकर लुओ हैरान रह जाता है क्योंकि उसने ये एंशिएंट भाषा कभी सीखी नहीं थी, फिर उसने इसको पढ़ कैसे लिया। तभी पीछे से कई लोगों की चीखने चिल्लाने की आवाज आने लगती है और जब लुओ वहां जाकर देखता है तो वहां पर कुछ पियक्कड़ लड़के लुओ के दोस्तों को उसी लड़की के लिए सबक सिखाने के लिए आए थे जिसके बारे में वो थोड़ी देर पहले फोन पर बात कर रहा था। वो पियक्कड़ गुंडे कहते हैं, अबे साले आज तो तेरी हम ऐसी बारह बजाएंगे, ऐसी बारह बजाएंगे कि तेरी सात पुश्ते याद रखेगी बेटा। और तो फिर वो आओ देखते हैं ना ताओ, और तुरंत तो लुओ के दोस्त के ऊपर अटैक कर देते हैं। लेकिन लुओ का दोस्त भी कुछ कम नहीं होता है, वो उन्हें काफी अच्छी तरीके से सबक सिखा रहा था। ये बेटा खतरनाक लड़ना आता हूँ उसको भी। अब ये देखकर लुओ भी एक झाड़ू लेकर उसकी मदद करने के लिए जाता है। उसे देखकर लुओ का दोस्त कहता है कि मुझे नहीं पता था कि तुम इतने अच्छे दोस्त हो। लेकिन उनकी ये बातें चली रही होती है कि तभी वो पियक्कड़ लड़के इन दोनों के ऊपर एक के बाद एक अटैक करने लगते हैं। अब उनसे लुओ का दोस्त तो काफी अच्छी तरीके से फाइट कर रहा था, लेकिन लुओ उनके सामने टिक ही नहीं पाता है। और फिर जब वे लोग लुओ पर एक खतरनाक वाला अटैक करने वाले थे कि तभी लुओ के अंदर से एक मैजिक पावर जाग जाती है, जिसके कारण वो दोनों काफी दूर जाकर गिरते हैं। और ये देखकर उनका बॉस लुओ पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन लुओ उसके पटाख एक जोरदार चमाट मारकर उसको दूर फेंक देता है। अब एक अच्छी चमाट खाने के कारण बॉस को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो अपने बाकी के चमचों को कहता है, अबे मेरी शक्ल क्या देख रहे हो बे, जाओ उसको मारो ना। और जब वो लुओ को मारने के लिए जाते हैं तो लुओ तुरंत गायब होकर हवा में उड़ने लगता है। और ये सब देखकर खुद लुओ को समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ ये हो क्या रहा है भाई। अब लुओ को हवा में उड़ते हुए देखकर बॉस कहते हैं, अबे ओए लड़के, अगर तुम नीचे नहीं आए ना तो हम तुम्हारे दोस्तों को छोड़ेंगे नहीं साला। और जब उस गुंडे के चमचे उसके दोस्त की तरफ जा रहे थे तभी लुओ उनके सामने अपीयर होता है।
ढिंग ढिंग। और फिर वो सभी चमचों का अच्छे वाले मुक्के और लातों से स्वागत करता है, जिसके कारण उनके चेहरे काफी ज्यादा सूज जाते हैं। अब लुओ के इतने लाते घूसे खाने के बाद वे सब लोग डर जाते हैं और तुरंत वहाँ से भाग खड़े होते हैं। फाइट खत्म होने के बाद लुओ का दोस्त उसके पास आकर कहता है कि तुमने तो काफी अच्छी फाइट की यार, मुझे पता नहीं था कि तुम फाइट भी कर सकते हो। वैसे मैं सोच रहा था कि क्या तुम इसके बारे में बैठकर बात करना चाहते हो, जिस पर लुओ कहता है कि अभी नहीं यार, अभी मैं काफी ज्यादा थक गया हूँ और मुझे घर जाकर सोना है। और इतना कहकर वो वहाँ से जाने लगता है और जाते जाते वो फिर सोचता है, कितना सोचता है यार ये बंदा, पर इसके साथ इतनी अजीब अजीब चीजें हो रही तो सोचना तो पड़ेगा ना। तो वो सोचता है कि वो जो पेन मेरी चेस्ट पर लगा था वो जरूर कोई सपना तो नहीं था, उसी की वजह से तो आज मैं इतना एक्टिवेट होकर फाइट कर पाया। और इतना सोचते ही वो फिर से कंप्यूटर पर बैठकर इंक ब्रश से रिलेटेड सुपर हीरोज के बारे में सर्च करने लगता है, लेकिन बीच में ही उसे नींद आने लगती है और वो वहीं पर सो जाता है। और अगले ही पल उसे हम एक डार्क रूम में सोते हुए देखते हैं और जोरदार बिजली से उसकी एकदम नींद खुल जाती है। उसे सही में कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि ये सब हो क्या रहा है। और तभी एक बूढ़ा आदमी पोयम बोलते हुए उसके करीब आता है। Twinkle, little star, how I wonder what you are. और इसके कारण लुओ बहुत ज्यादा डर जाता है और वो फिर से रियल वर्ल्ड में झटके से उठता है, क्योंकि फिर से यह सब उसका एक सपना ही था। इसके बाद लुओ कंप्यूटर बंद करके अपने घर जाने के लिए निकलता है और इस दौरान वो फिर से सोचता है कि उसके साथ हाल ही में काफी अजीब चीजें हो रही हैं, उसे रोंग के शॉप में जाकर इसके बारे में पता करना होगा। और जब वो इसके बारे में सोच ही रहा होता है कि तभी उसे पीछे से कोई आवाज लगाता है। वो आवाज उसका नाम पुकारती है, वो भी काफी भूतिया अंदाज में।
लुओ, अरे ओ लुओ, लुओ।
उसे सुनकर उसकी फटकर चार हो जाती है और इसीलिए वो तुरंत पीछे मुड़कर देखता है। जैसे ही वो पीछे मुड़कर देखता है तो वहां पर एक इंसानी फिगर खड़ा हुआ था, लेकिन उसकी आंखें चमक रही थी। एक एक कर कर वहां पर रोड साइड के लैंप से टूटने लगते हैं और धीरे धीरे वहां पर अंधेरा होने लगता है। यह देखकर लुओ की तो फटकर सोलह हो गई थी और इसीलिए वो तो तुरंत वहां से भाग खड़ा होता है। और भागते भागते जब वो एक पॉइंट पर पहुंचकर पीछे मुड़कर देखता है तो वहां पर तो कुछ भी नहीं होता है, सब कुछ पहले जैसा नॉर्मल हो चुका था। और फिर यह सब देखकर वो चैन की सांस लेता है। मगर तभी एकदम से वही फिगर उसके ऊपर कूद पड़ता है और उसका गला दबाकर उसे मारने की कोशिश करता है, लेकिन गला दबने के कारण लुओ वहां पर बेहोश होने लगता है। और बेहोश होने से पहले वो वहां पर रोंग को देखता है। और इसी के साथ यह एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।